हमारे प्रिय कस्टमर हमें खुशी हो रही है आपको ये बताने में कि आपके शहर में हमारी स्पीड अप कैप टैक्सी सोवेज शुरू हो गई है हम फिर से एक बार हफ्ते के सातों दिन 24 घंटे आपकी सेवा में उपलब्ध होंगे आपकी सुख सुविधा और सुरक्षा हमारी मुख्य प्राथमिकता है हमारा न्यू एन इंप्रूब्ड आप डाउनलोड जरूर करें आशा करते हैं आप हमें जल्द सेवा का मौका देंग आपकी स्पीड अप कैब दी प्राथमिकता है कर दो कर दो एक सहेली की बर्थरे पार्टी से टैक्सी में लौट रही तन्वी साहू को इस बात की भनक तक नहीं थी कि टैक्सी ड्राइवर के इरादे क्या थे तन्वी का घर पेकप पॉइंट से पेंटालिस मिनिट की दूरी पर था लेकिन उस रात तन्वी घर देर से पहुंची पर दुरूस्त नहीं तन्वी के लिए के लिए का था एक तन्वी के लिए के लिए के लिए तो मेरे सेल पॉइस का नाम और नंबर आगया था यह देखेज अदिधी यार देखना किसका मेसेज है स्पीड अप कैप वालो का ही मेसेज आया है ट्राइवर का नाम नागेश जोहान, मोबाइल नंबर, कैप नंबर एक्स वाइएच टू त्री फोर सिक्स तिमुर गंच कॉशल सिनेमा से फिकाप, साड़े ग्यारा बचे तक तक हमलो अराम से तिमुर गंच पॉच जाएगे तन्वी हां तुम्हें टैक्सी है बिठा के आगे निकल जाएगे ठीक है ना या अफकॉस या इस पर्फेक्ट सब जब मैं टैक्सी से उत्री थी मेरे घर के पास तब मैंने टैक्सी का फोटो लिया था मेरे फोन से क्या शर्माना मैंठम यह फेस तो इदर करो हमारे बीच हुआ होब आरे बीच है को दीसरा जानेगा तो मुझे बुरा लगगेगा टो मुझे बुरा लगगेगा तो फिर तो महारे साथ बुरा होगा अब चुल? कोशिक, इस कंपनी का अफिस का अज़ास पता करो. साँ. सर्थ, कंपनी की वेब साइट है. और बस, सिर्फ एक वेब साइट है. कोई ओफिस एड्रेस नहीं दिया. कोई नहीं, फोन करके पता लगा था. फोन नमबर नहीं, सर्थ, बस एक उनलाइन फीडबेक फोन है. निकल, टेक्सी बुक करने के लिए आपने किस नमबर पर कॉल किया था? सर, किसी भी नमबर पर नहीं. आपको अपने एक अप्लिकेशन है, बस उसे आपको अपने मोबाइल पर डाउनलोड करना होता है. अप्लिकेशन से टेक्सी बुक होती है? जी, सर. सर, ये देखे. ये इनका अप्लिकेशन है. सबसे पहले आपको अपना इमेल आईडी या फोन नमबर और पास्वड एंटर करके लॉगिन करना होता है. एक बार आपने लॉगिन कर दिया, तो आप अविलिबिटी स्टेटस देख सकते हैं. उसके बाद बुकिंग करके बुकिंग स्टेटस. टैक्सी की पेमेट आपने की दिया? नो सर, आक्चली इस एप्लिकेशन में मेरी क्रेडिट कर डिटेश ओड़ी इलूड़े हैं. मुझे मेसेज आ जाता है कि वो अमाउंट मेरे क्रेडिट कर से डिटक्ट हो गई है. क्रिमिनल टैक्सी ड्राइवर का फोन स्विच्ट ओफ था. टैक्सी कंपनी का ना तो कोई फोन नंबर था और नहीं आफिस का पता. बस एक एप याने एक मोबाइल एप्लिकेशन जिसके द्वारा टैक्सी बुक हुई थी. अब पुलिस कैसे पूछताच करती, इस क्रिमिनल को कैसे ट्रैक डाउन करती. फिर एक बार रात के अंधेरे में एक महा नगर में एक शहरी महिला के साथ एक महा जुर्म हुआ था. उस रात 27 वर्षिये तन्वी साहू अपनी एक सहेली की बर्थरे पार्टी से लोट रही थी. जू ही, जू ही सरपाल. तन्वी, आदिती और निखिल पहुच चुके हैं और हम लोग भी बस दस मिरट में पहुच रहे हैं. तुम गहाँ पे हो? सॉरी यार, बस निकल रही हूँ. थोड़ा लेट हो गया. I hope Meheer is picking you up. अरे, Meheer का audit चल रहा है. उसका कोई भरोसा नहीं है पर फिर में उसे पूच कर देखती हूँ. अच्छ, ठीक है. उसको कॉल करो और कॉल मी बैक. हाँ, I'm waiting for your call. So sorry, sweets. नहीं हो पाएगा. आज लगता है, कुलना इट है मेरी. Okay, okay. अच्छ, सुनो, जादा कॉफी मत पीना और खाना खा लेना. Okay. तुम्हें मिस करूँगी. I really wish मैं आपाता. अच्छ, सुनो, संभाल के जाना. और निकल डॉप करेगा ना तुम्हें? हाँ, Baba. अच्छ, जाओ तुम्हों भी काम करो. Love you. Love you too. Bye. पीटा, मिहीर तुम्हारे साथ नहीं जा रहा है, तो तुम्हेले जाओगी? अरे, मॉम, मैं अल्गरी निकल गई हूँ. बस थोड़ी ही देर में प्लाश शाइन मॉल पहुच जाओगी. पीटा, ज्यादा देर मत करना हा? हाँ, मॉम, डोन्ट वरी, जादा लेट नहीं होगी. वैसे भी कल काम है न, बारा सारे बारा बजट कर घर वापस आ जाओगी मैं. आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, ओके? मिहीर, तुम्हारे साथ आ जाता तो अच्छा रहता न. हाँ, मॉम, क्या करें? अब उसे काम भी तो है न? उससे को मुझे चिंता हो रही है? देखो, बिटा, पापा भी कह रहे है उन्हें तुम्हारी चिंता हो रही है. अरे, मॉम, पापा को बुलिए, स्ट्रेस बिल्कुल ना लेने के लिए. वैसे भी में कोई डेंजिस एरिया नहीं जा रही हूं. चुई के बर्दे पाटी में जा रही हूं, हैपी बैश रेस्ट्रांट में. और निखिल और अधिती भी मुझे घर छोड़ देंगे. ठीक है? आप पापा को बोजी, खाना खाए और सो जाए. Okay mom, see you. Bye. Sir, कल रात साड़े दस बज़े तक, हम सब पाटी में ही थे. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Tanneek, मैं और चुही तुम्हें घर ड्रॉप कर देंगे. No, you guys, कह रहे हो? मैं और अधिन से ड्रॉप कर देंगे. अधिन से टाक्सी तंट रॉप कर देंगे. विगबेत नगत महले बहुत दूर हो जाएगा. टाक्सी तंटी जमाने गए, मेरे दोस्त. Look at this. SpeedUp का cool application. Tanvi, हम लोग तुम्हें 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 घर तक छोड़ देंगे. Safe and sound on the dot. Such a cool app. It is. Done? Khaana कतम करो. Okay. जब हम तिमूर कंश पहुचे, हमने Tanvi को वहां टेक्सी में बिठाया. और फिर हम दोनों भी वहां से निकल गए. जब हम तुम्हें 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 तुम्हे सब कुछ ठीक ही लग रहा था लेकिन उसके बाद नेखिल और अधिती ने मुझे तीमूर गंज तक ड्रॉप कर दिया है तक घर पहुँच जाओंगे हाँ ठीक है लेकिन घर पहुचते ही फोन करना मैं यही रहूंगा अरे बस भी करो अब काम प्लीज घर जाओ सूजाओं जाओंगा ना यार मुझे कौन सा इश्ख है इस ओफिस से अच्छा तो फिर किससे इश्ख है वेल एक लड़की कल शाम को मिला बताता हूं अभी काम खतम करो अब ही काम खतम करो ओके चलो बाई लव यू जिट्टू अब लगातार फोन किये जा रहे थे पहले कुछ दिर रिंग जा रही थी पर कोई रस्पांस नहीं था उसके बाद तो फोन स्विच्ट ओफ आ रहा था अब यू फोल्ट इस करूंदी स्विच्ट ओफ सुन्यों मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा है तन्वी का फोन स्विच्ट ओफ आ रहा है तन्वी जी टैक्सी में बैठने के बाद एक्सेक्ली क्या क्या हुआ था आपके से दिन भर हाई प्रेशर जॉब फिर बिर्थरे पार्टी तन्वी साहू ठकी हुई थी टैक्सी में बैठने के बाद उसकी आँख लग गई उसे कोई खबर नहीं थी कि उस टैक्सी ड्राइवर की आँखे तब से उस पर थी जब से उसने टैक्सी में कदम रखा था नीद में खोई तन्वी को पता ही नहीं चला कि कब टैक्सी ड्राइवर नागेश चाहान की बदलती नियत ने टैक्सी के रास्ते का रुख भी बदल दिया था मुझे पता ही नहीं चला में कब सो गई पर फिर मुझे कुछ अजीब सा लगा और में उठ गए उस आदमी का चहरा इसका चहरा इसका चहरा यह कहां लेकर आयो तो मुझे तो मेडम शुरू करें झाल झाल किर दरोग वा हुआ है आपके मोबाइल से अपने फोन पे मिस्ट कॉल कर दिया है अब आपका चैरा हमारे दिल में और आपका नमबर हमारे फोन में इस्टोर हो चुका है कहीं गल्ती से मुझ खोला ना तो घर पहुंच जाएंगे सिद्धा दिन्या से डिलीट कर देंगे आप मैं किसी से कुछ नहीं कर दो मुझे का एची का मैंने मुझे का मुझे का मैंने लास्ट मेहिस से बात कीथी तो मेरे काल लेस पर लास्ट काल नंबर में नाया मेर, मेर जल्दी घर आजाओ, कुछ हुआ है ऐसा भी क्या हुआ मैडम जी, आपको तो बड़े मज़े आए आपने किसी मेर को नहीं, पुझे फोन मिला है अला था ना नंबर इस्टोर हो चुका है रोक, क्या शर्माना मेडम, अले फेस तो इदर करो हमारे बीच जो हुआ, वा हमारे बीच है तो मुझे बुरा लगेगा, तो मुझे बुरा लगेगा तो फिर तो मारे साथ बुरा होगा अजी तन्वी को टेक्सी में बिठाने के बाद, मैं और मेरी फ्यांसी अधिती लॉंग ड्राइब पे गए थे यार, ये स्पीड अप कैप से मेसेज आया है, अमाउंट डिड़क्ट हुआ है इतना लेट? यार, तन्वी को तो एक घंटा पहले गर पहुचाना चीए था देखो हलो तन्वी, कहा हो तुम? हलो निखे हम सब तन्वी के साथ सहमत थे कि ये मामला जल्द से जल्द पुलिस में रिपोर्ट होना ही चाहिए सर्फ, मैंने टेक्सी का नंबर आर्टियो को दिया है एक गंडे में गाड़ी की रेजिस्ट्रिशन डीटेल्स में लेए लेकिन एक बाद मुझे बड़ी अजीव लग रहे है एक टेक्सी सर्वीज अपनी वेफ साइट पर अपना अड़र्स क्यों नहीं दे रहे है निखल तुम्हे काम एक टेक्सी बुक करो इस पड़प काफ से उनसे गो कि मुझे नगर बाइपास से पिक अप है अभी? अभी टेक्सी आएगी तो जाहिर सी बात है उसके साथ उसका ड्राइवर भी आएगा और ये ड्राइवर हमें कम्पनी के माली को तक ले जाएगा जिने अपना एड्रेस देने मश्यर हमारी जन्वी जी आपको medical examination के लिए जाना होगा जी सर्व मैं तयार हूँ मैं उस हर चीज के लिए तयार हूँ जो उस आदमे को हमेशा के लिए बंद करते हैं ऐसे लोगों को खुला गूमने का कोई हक नहीं है सर्व बुकिंग हो गई है पंदरा मिनिट में स्पीड अप कैब यहाँ होगी बस एक बार ये टेक्सी आ जाए इसका मिटर हम कराएं तनवी जी आप एक बहादू लड़की है समझदार आधिर लड़ाय तो आप जी चुके हैं जो हमारे पास है बाकी के आधिर लड़ाय हम आपके लिए जीते अब शुरू हो गई खोज टैक्सी ड्राइवर नागेश चौहान की ये खोज इंटरनेट के सर्च एंजन्स पर की जाने वाली खोज से अलग थी पुलिस के पास सिर्फ एक ही सुराग था वो भी एक ऑनलाइन वेब एड्रेस स्पीड अप कैप कंपनी का जहां से उनका मुबाइल एप्लिकेशन डाउनलोड होता है लेकिन असली दुनिया में किसी क्रिमिनल को सर्च करना उसे डाउनलोड करके कानून के फोल्डर में ले आना उतना यूजर फ्रेंडली नहीं होता चल भारत क्या बाद से लागेश-शौहन का है शाप में किसी नागेश-शौहन को नहीं जानता हूं शायद आपको गलत फूकनी दूप क्योंतों मैं तो एक मामुली टेक्सी हूं वह भी टेक्सी ड्राइवर हूं लेकिन इस वक्ट हमारे लिए खेल मामुली है तुम इस्पिडब के लिए काम करते हो ना जी साब उन्हीं ने मुझे यहां बेज़ायाय उन्होंने मतलब किनोंने ऐड्रेस क्या commission E канал मुझे नहीं पता साब उनके लिए काम करते है और उनका एड्रेस नहीं depende ढ़िए ए ओ देख कल रात नादेश चोह कांट किया है सीधे सीधे बोल दे नहीं तो तू भी अंदर जाएगा और तेरे साथ कि अन्य है कि अको एंदर तो ए रो ई ही चिए लन्य है यार हरियार, इन साब लोगों को Speed Up Cap के office का पता चाहिए Speed Up Cap का office? और नागे शोहन का भी नागे शोहन? वो भी तुम दोनों की तरही Speed Up Cap का driver है साब मैं किसी नागे शोहन का नहीं जानता हूँ और नहीं Speed Up Cap का office है हाँ, कुछ लोग हैं, जो उनका काम देखते हैं एक तरीके से office ही समय दीजिए ये Speed Up Cap का office यह है हाँ सर, यहीं पर है ये पहला flat एक बार आया था मैं यहाँ सर, ये flat है ये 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 Speed Up Cap का office है Office तो नहीं है पर यहां सब ऑपरेट यही से होता है अई प्रोब्म सर सर, ये ये साथ Speed Up Cap फॉरंग बेस कंपनी है और इनका में हैड ओफिस वहीं पर है ये तो सिर्फ उनका बैकन ओफिस है टैक्सी की बुकिंग से होती है नहीं सर, यहां पे तो सिर्फ डाटा कलेक्शन होता है कोई भी ड्राइवर अगर Speed Up Cap के साथ अपने आपको रिजिस्टर करना चाहता है तो उसके सारी डीटेल्स यहां पर जमा होता है तो फिर बुगिंग कैसे होती है अप्लिकेशन से अपिकेशन से वहाँ होती हैं अप्लिकेशन से जिसे होगए टेक्स बुक रिख करनी हो वह अपने अप्लिकेशन पर एक मैसज़ फॉवर करता है वह सेम मैसज़ सभी डेर्श्टर ड्यावर्स के पास जाता है और जो भी ड्रावर पिक अपॉइंट के सबसे नजदीक होता है, उसे वो कस्टमर मिलता है, सारा चांजक्शन सिर्फ एप्लिकेशन से होता है, और पेमें भी डिरेक्ट करेट कर से, पैसंजर के अकाउंट से डेविट और कमपनी के कॉनमे क्रेडिट, और कमपनी का और अजदीक होता है, सारा हमें तरनकों मिलती है हर महिने, सबी ड्रावर के लेटा क्लेक्ट करने और उसे मिंटेन करने के लिए, बस नागेश चोहन का क्रेक्टर सार्टिफिकेट सर अमारे पार सारे ड्राइवर्स के बेसिक डिटिल्स फाइल होते है फाइल करना एक बार पर वो सही है या नहीं इसकी वेरिफिकेशन कॉन करता अब यह जो नागेश चोहन का क्रेक्टर सार्टिफिकेट है यह असलिए है अनके, इसका तुम लोग कैसे पता लगाते हैं? सर, हमारा काम एक्चिली सिर्फ फाइल करना है, फिर हमेने स्कैन करके स्पीड अप्ट्राप के हेड आफिस भिज़ते हैं मतलब कोई भी एरा गहरा, जाली करेक्टर साइटिफिकेट, जाली ड्राइड लेसेंसि, जाली एड्रेस जमा करके, सब कुछ जाली देकर, तुम्हारी इस कंपनी का ड्राइवर बन सकता है सर, कंपनी हमारी गाहा है सर, हम तो सिर्फ पेपर वर्क देखते हैं सर, इसका जागेश जोहां जैसे आदमी को काम पर रख ले हैं, और यहां से हजारों मिल दूर बैठे तुम्हारे आकाओं को ये भी नहीं बारूँ कि उनके मुलाजिम यहां पर क्या बुल खिला रहे हैं, और शायद उनको पड़ी भी नहीं है, उनके ड्राइवर्स रेप करें या म कभी बस में, कभी ट्रेन में और अब टाक्सी में, और तो के साथ होरे रेप के वारदात कम होने का नाम नहीं लेते, हर पॉलिटिकल पार्टी इलेक्शन के दौरान और तो की सुरक्षा को एक होट मुद्दा बनाती तो है, मगर काओं और शेहर, दोनों में में, बच्चिया, महिलाएं और लड़कियां, हिंदुस्तान की आदी आबादी असुरक्षित है, रेपिस खुले आम घूम रहे हैं, जो ना उम्र देखते हैं, ना सामाजिक वर्ग, पर हमारा सवाल ये है कि देश का प्रशासर ने सब आखे मूट कर क्यों देख रहा है, क Speed Up Caps एक application-based taxi service है, जिसे इस दुनिया में कई देशों में operate करने की permission नहीं है, या permissions cancel कर दी गई है तुम दोनों को हमारी साथ police station चलना हो, बट सर हम, कोई बट बट नहीं है, और सिफ तुम दोनों को ही नहीं, अपने बोसेस को संदेश भेजो कि Speed Up Caps का कोई भी जिम्मेदार officer अपने आपको हमारी साम में पेश करें, वन एंटर पोल को एक्टिवेट करने में हमें जरा भी भी जिखंगर उक्रभी एक हमारी साथ नहीं है, चल्ष। नहीं भी जुत है, तुम जदेश कोई श्री करें अडिशण पर मुझे तुम के सबांसेश कोई भरे नवराज हिन का अडरस लिखा था करो साम सिर्णा फड़ा पढ़ोगा, भड़ा उटाविज मुझे मैसेजग ठीके सब सर पो comed Всे दुखिव। नागेष्चहन पीछा पान्ट अपयर्श को princi आप नागेष्चहन नागेष्चहन अपयरा तो यहां है रहता सा वहां ही हाता मतला अनुख कि पोद। रुख अदर्सु प्ocation का यहां है अब आगे का एड्रेस भी नहीं देकर गया ये नागेश एक नंबर का बदमाश और हरामी आग्मी हो मतलब? ऐसा कोई गलत काम नहीं होगा तो उसने ना किया हो वैसे आप लोग इस बार उसे क्यों डूल रहे हैं साब? उसने एक लड़की का रेप के लिए वो तो उसने तब भी किया था कोई नई बात नहीं है साब गुत्ते की दूम है वो कभी सीधी नहीं होगी हर गुत्ते का एक बुरा दिन भी आता है और उसका वो दिन बहुत करीम है वैसे आप कामी नहीं दब हो पक्का पता नहीं है साब पर इतना सुना है कि रेला नूर का रहने बार है पर इतना सुना है स्पीरफ कैब रेप केस में आरोफी की शनाक्त हो चुकी है 32 वर्षे नागेश चोहान एक हिस्ट्री शीटर है जो पहले भी मॉलस्टेशन और रेप केस में इन्वाल्ड रह चुका है हमारे सूत्रों से पता चला है कि नागेश चोहान के पास एक पुलीस द्वारा इशू किया गया करेक्टर सर्टिफिकेट है जो उसकी स्पीड़ अप कैक्टी फाइल में पाया गया और ये करेक्टर सर्टिफिकेट में उसके पिछले क्रिमिनल रेकॉर्ड का कोई जिक्र नहीं है वो करेक्टर सर्टिफिकेट नकली है हमारे रेकॉर्ड में कोई ऐसा करेक्टर सर्टिफिकेट जारी नहीं किया गी हमालक से उसकी जाश कर रहे हैं पर इस वक्त हमारी प्रियारिटी है नागेश चौवान को जल्द से जल्द गिर्बतार करके गोर्ट में पेश करना इसके पहले कि वह शहर से भाग जिले सर एक्चली बहुत अंधीरा था मुझे समझ नहीं आ रहा है कि कारी कहां पाकी थी उसने लेकिन ऐसी ही कोई जगह थी सर एक्चली में गारी में सु गई थी इसलिए मुझे यादी नहीं है कि उसने कहां से गारी घुमा ली थी आप सुरी क्यों बोले हैं सुरी तो वो होगा जिसने गारी नहीं अपनी तक्दीर घुमा ले अब टेंशन मत लेजे अब हमारा असली काम शुरू होता है झाल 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 यहां परवान अगर बाइपास पो उसकी गाड़ी घड़ी है साब कलजे घड़ी है कोशिक गाड़ी टो कर वाओ और फोरेंसिक टीम को इंफरम कर अब रहाओ रहलानूर पोलिस को भी खाबर कर अब नागेश योहन का कुछ पता चला है साब इतना पोस्टर लगवा है पूरा सहर में रहलानूर का तो अंदा भी पैचान लेगा नागेश को वो तो किसी अंधेरे बिल में छिबा बैटा होगा साब बार निकलना ना मूंके नहां उसके लिए बंदा है तो रहलानूर में ले सर यही गाड़ी थी सर अ नमबर भी वही है डेफिनेटली यही गाड़ी थी सर हास यही गाड़ी थी अलो सर आएम राजदीब कुमार पीड़प कार रीज़नल बानाचर क्या मैं लेज करते हैं यह काम भी कोई अपलिकेशन कर लेती ऐसा बिलकुल नहीं है हमारे यह हर ड्राइवर की वेरिफिकेशन हो अब नागेश के केस में भी उसका वेरिफिकेशन सर्टिफिकेट है हमा कैसे करते हैं अपने इन दो लगों एक लैटो ने मठा दिया है दो लैप्तोप के साथ इसे अब बैक आट ओफिस कहते हैं ड्राइवर्स कोन है उनकी बैग्ग्राउंड किया है वो कहां से आई है टैक्सी की कंडिशन कैसी है जी कभी परसनलिक देखने की जरुरत मैसूस की इन टैक्सी में लोग बैठते हैं मिस्टर कुमार मेरे और आपके जैसे लोग हमारे मापा पीवों भाई बहने बच्चे यह सब बैठते हैं मेरी बास सबज रहे हैं ना अबसलूटली सर आई अग्री विचिए अगलती हुई बट आक्शुली एक माइनर परसेंटेज माज मैं जाना नहीं चाहता है आप किन बातों में जाना नहीं चाहते हैं किन बातों में जाना नहीं चाहते हैं यह जानने के लिए मैं आपको यहां नहीं बलाया जब स्पीड़प कैब रेप केस न्यूज में आया तब मुझे याद है कि ये तो वही ड्राइवर है नागेश चोहान जिसके खिलाफ मैंने स्पीड़प कैब से शिकायद की थी मैंने साफ साफ लिखा था कि घर से एरपोर्ट तक या आदमी मुझे पड़ी गंदी नजर से घूर रहा था I was very uncomfortable ये कंप्लेन एक महीना पेले आपकी कंपनी को वाया एमेल भेजी गई थी मिस्टर कुमार हमने आपके बेकाइड ओफिस के सारे रिकॉर्स चेक किया लेकिन नागेश चोहन के खिलाफ कोई आक्शन लिए उसके एक महीने के बाद उसने रेप किया अप्छी एक्शन लियाप आपके खिली कहां सी निशेट हो जिए एक्शन लेने वाला भी कोई अप्लिकेशन ही था मुझे अपने हैड आफिस में चेक करना होगा बाते उठाने का वक्त अब निकल चुका है मिस्टर कुमार अब सरकार और हम मिलकर कदम उठाएगे फोरें में बैठे अपने आकाउ से कहा दे था कि उनका खुन चाहे जो भी हो लेकिन हमारा खुन पानी बिलकु नहीं तन्वी साहू का रेप करने से पहले नागेश चौहान ने उस टैकसी में एक और महिला के साथ बत्तमीजी की थी जिसकी शिकायत दर्ज होने के बावजूद भी उसके खलाफ कोई एक्शन नहीं लिया गया अंदाजा लगाया जा सकता है कि नागेश ने नजाने कितने कस्टमर्स के साथ क्या क्या किया होगा इतना ही नहीं टैकसी ड्राइवर बनने के पहले भी नागेश चौहान के खिलाफ कई क्रिमिनल केसे दर्ज हुए थी नागेश को हर बार जमानत पर रिहा किया जाना उसके खिलाफ हुई शिकायतों को इगनॉर किया जाना इस सब के बाद हुआ था तन्वी साहू का बलतकार बलेम गेम पूरे जोश में जारी था लेकिन सवाल ये था कि इतना संगीन जुन करने वाला नागेश चौहान इस वक्त था का सर नागेश चौहान का पता चल गया टीम रड़ी करो जी नागेश काया तो भी तक लौटे नहीं है, तो बोले बस जा रहे हैं, तो बोले बस जा रहे हैं, हमें इसके अलाबा कुछ नहीं मालूं साभ, इस वक्त नागेश कहा है, परसो जो गय थे, तो अभी तक लोटे नहीं है, परसो कहां गया था? पता नहीं, बस घर से गये थे वो हमें कभी कुछ नहीं बताते साफ तुम्हारी जयानकारी के लिए मैं तुम्हें बता देता हूँ तुम्हारा पती फिर एक बार बनातकार कर चुका है और इस बार वो छूटने वाला नहीं पर तुमने अगर हमसे कुछ भी चुपाने के खुशिश की तुम पे जयल जाओगे वो भी कड़ी सजा पने के पात साब पे रहे हम कीजे साफ अमें कुछ नहीं बता वो का है? साब, साब ओनागेश चुहान यही पास के जंगल में देखा गया है आज सुबह चाय की टुबडी में चाय भी रहा था और पास की जंगल में चाला गया मुफ स साब, साब में तुछने की, साब सिरवा रहे हम बताते तूले क्या कीजा साब जबरस्ति की थी साब सifer में सामने सरे के रिक्वेश्च पैसे लिए हम से साब साब बात तुनिया ना कोई दोभत जबरस्ति निए उई साब मेरी बाट माननेगा अप अपने सज बोल रहो थाप नागेश चौहान कानून से भागते भागते अपना शहर अपना गाउव अपना घर सब कुछ छोड़कर जंगल में जा छपा था लेकिन पखले जाने के बावजूद इस आदमी में रत्ती भर का पश्तावा नहीं था यह जितना विक्रित था उतना ही धीट भी साब आप मेरी बात का यकीन क्यों नहीं करते हैं हम मैडम और हमारे बीच में संबंध हुआ गाडी में लेकिन वह उनकी मर्जी सथा साब पुरे थीस हजार रुपे लिये उन्होंने हमसे थीस हजार थीस हजार तू कैश लेकर कुम चाहिए साब चल बोल पहले ये बता कि थीस हजार तेरे पास आए खास है साब कोई चोरी डेकैती नहीं किया हमने मेहनत की कमाई है साब रात दिन टेक्सी चला-चला कर पैसे खटा करता हूं ताकि अपना ये महंगा शौक पाल साब साब धलब लगती है तो लगती है ना फिर मेडम ने तो हमें सामने से रिक्वेस्ट कर दी ना साब कैसे रोक पाता अपने जज़बात साब साब सब जूट बोलने से बात सच तो नहीं होती उसको थपण मारने तुछ जूटनी होता तो मेडम पल्टी मार गई है और आप सब उनके लफेटे में आगे हो साब वो फसा रही है मुझे साब पहले भी हुआ है मेरे साथ है साब साब यह वाली मेडम की आप फाइल को लिए ना देखना आपको क्या क्या मिलेगा नागेन का पिटारा है वो साब सर यह नागेश चोहान की केट वेपरस है रजिस्टर्ड केसिस आंठ है उसमेर गाउं के थाने में सर जब मैं यह अफाइर की कॉपीज लेने उसके गाउं में गया था तो वहां के लोगों वो पता चला कि नागेश पकड़ा गया फिर यहार का माहल बन गया था सर लोग बहुत खुश नज़र आ रहे मतलबे नागेश चोहान पूरे गाउं की नाक में थम था बिल्कुल सर गाउं के लोग बता रहे थे कि नागेश औरतों को छेड़ने का एक भी मौका नहीं छोड़ता था नागेश की हरकते देखकर गाउं में कई और नागेश तयार हुए है और तयार हो रहे हैं क्या नहीं कि इस बगमाश में अरे कभी धाय नहीं गोलियां चलाता है कभी लूटता है किसी को और अरतों का तो पूछे ही मत सहाब सुबे सुबे खेत पर गई और तों को छेड़ता है कमीना और शाम साथ बजने के बाद शामसान जैसा हो जाता है इस गाउं में इस नागेश की वज़े से इसको धरकर बहुत नेक काम किया है अप लोगों हमेशा के लिए बंद कर दो से कि पूरा गाउं सुधर जाएगा सहाब अरत एक नशाय साब शराब कांजा भांध से सौगना तेज शैरों की औरत की तो बात ही कुछ हो रहे साब हमारे गाउं की औरतों से बिलकुल लग थी ये शैरी में चाल सोच अंधाज सब अलग जानते थे चुप-चाप सहेंगी नहीं जिलाएंगी दुनिया कोई खटा गरेंगी लेकिन वो नशाई के आई साब जिसमें रिक्स लगते रहता तिल, दिमाग, बदन फड़ फड़ाते रहते थे जाक्तिवी ओरत पागल करती है साब, सोई वी तु जानी ले लेती है, जीबर के घुरू, कोई डर नी हमें लगा जान की धमकी देंगे तो हम चुपी रहेंगी रेप किया उनका सर, नागेश चुहान के वेरिफिकेशन सर्टिफिकेट पर जिस पुलीस ओफिसर के साइन है, मैंने हमसे कॉंटेक किया उनका कहना है कि ये साइन उन्होंने नहीं किया, दो साल से उनकी पुस्टिंग नौबिर में हो चुकिया, जाहिर है, ये साइन जाली है इस पेड़ कैप के ऑफिस से जो बाकी के डॉक्यमेंट्स आने वाले थे, उनका क्या हो? बार-बार बात गुमा रहे हैं सार नियदीली है कोशिक, बड़े-बड़े कॉर्पोरेट मुखटे पहनते होगे और उनके पीछे हैं ये लालची भेडिये नागे इस चोहान में और इन में कोई खास फरक नहीं है बिल्कुल ओरिजनल नकली है साब कहां से बनवाया? खटी लेके गली में जाओ उत्ते तो अपने आप ही खटे होते हैं ना साब ऐसे कामों के दलालों की कमी है क्या? ट्रांसपोर्ट ओफिस में तो किलो के इसाब से मिलेंगे जूट को सच करो, सच को जूट आप से क्या छुपाय साब अनकली सर्टिफिकेट का एक असली हिस्सा तो आपकी जेब में भी तो जाता ही होगा साब साब कुछ सा ठंडा हो जाए तो बैट के बात कर लेते हैं ना साब कोई एक रकम तै कर लेते हैं मेरी रिहाई की केमत यह वड़ती रोक रही है मुझे तुझे तेरी सिंद के से रिहा करने के लिए और ना तेरे जैसे को तो लाइन में लगाकर हमेशा के लिए रिहा करतेना चाहिए सर सर वो नगली करेक्टर सर्टिफिकेट बनाने वाले दू अजेंट्स को हमने फोर्जरी के चार्ज में बुकिया है और यह कंपनी इनका कोई Ёस्ती बेक अ Candid अफिस नहीं है नहीं इनका कोई कस्टमर सर्विस जैप इसे चीज को जानते ही है परूल्स के हशब से उनकी टैक्सीज में जीपीएस या जीपीएरस होना जाहें हमने दरजनों टैक्सी चेक हैं एक में भी नहीं था सब्सक्राइब कपनी के खिलाबी केस फाइल करो जी सर और कुछ सर नागे शुहान एक वकील किया है वो इडेंटिफिकेशन टेस्ट करवाने के लिए मना कर रहा है इन बहशियों के विम्मानों अधिकार होते हैं लेकिन हम उसका टेंशन नहीं लेंगे जब हम उसे कोर्ट में पेश करेंगे तब ही विक्टिम से आइडेंटिफाई करवाओं जी सर यही प्लैन है बेटा मुझे नहीं तो कम सकम मिहर को तो साथ ले जाओ नहीं पाबा मैं अकेले जाओंगे अब फिक्र मत कीजिए यह काम में अकेले करना चाहती हूँ अपने दुपट्टे से अपना चेहरा ढख लेना जो मुझे किया है और चेहरा मुझे ढखना होगा सजा उसको होगी यह मत बूलो लेकिन क्या यह जरूरी है हाँ हैसाद दुरहो लो हमारे प्रिय कस्टमर हमें खुशी हो रही है आपको ये बताने में कि आपके शहर में हमारी स्पीड अप कैप टैक्सी सोवेज शुरू हो गई है आपकी सुक्सुविधा और सुरक्षा हमारी मुख्य प्राथमिकता है आशा करते हैं आप हमें जल्द सेवा का मौका देंगे आपकी स्पीड अप कैप टीम इस केस का ट्राइल इस वक जारी है रोज सुनवाई हो रही है नागेश चौहान के खिलाफ चार्जिस फ्रेम हो चुके हैं इस केस की सुनवाई के दौरान एक और चौकाने वाली बात सामने आई कि नागेश के पास पब्लिक सर्विस वेहिकल बैज भी नहीं था जो कि किसी भी पब्लिक ट्रांसपोर्ट ड्राइवर के लिए कंपलसरी होता है इसके बावजूद स्पीड अप कैब ने उसे ड्राइवर के जौब के लिए नौकरी पर रखा हम ये बात सपष्ट करना चाहते हैं कि हम प्राइवेट टैक्सी सर्विस इंडस्ट्री पर पाबंदी लगाने की हमायत बिलकुल नहीं कर रहे हैं आज हर शहर और कस्बे में प्राइवेट टैक्सी हमारे ट्रांस्पोर्ट का एक एहम हिस्सा बन चुकी है लेकिन क्या उन कंपनीज के खिलाफ सख्ट से सख्ट कारवाई की जा सकती है जो बेसिक से बेसिक रूल्स भी वाइलेट करते हैं जब हम किसी टैक्सी में बैठते हैं तो हमारी जानमाल की जिम्मेदारी उस टैक्सी, उसके ड्राइवर और उस कंपनी की होती है जो हमें ये सर्विस प्रोवाइड करती है ये कोई ऑनलाइन शॉपिंग नहीं है जहां अगर प्रोडाक्ट पसंद नहीं आया तो उसे तीस दिनों के अंदर वापिस किया जा सकता है हम बात कर रहे हैं जिंदगी की, गरिमा की, इसमें गुड्स रिटर्न या मनी बैक का सवाली पैदा नहीं होता हम ये भी स्पष्ट करना चाहते हैं कि हम ऑनलाइन ट्रांजेक्शन सिस्टम के बिल्कुल खिलाफ नहीं है एप्स काफी सुविधा जनक होते हैं और ऑनलाइन पेमेंट्स और ट्रांजेक्शन चीजों को आसान बना देते हैं लेकिन जब तक किसी ऑनलाइन कंपनी का कंप्लेंट सेल नहीं एड्रेस नहीं फोन नंबर नहीं तो कस्टमर्स को सतर्क होना ही चाहिए आपसे फिर मुलाकात होगी क्राइम पेट्रोल सतर्क में तब तक अपना खयाल रखें सुरक्षित रहें और याद रखें सही वक्त सही कदम सतर्क रहें जैहिंद